हेलो दोस्तों, S.k Electronic's work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सब भी? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे हमेशा। दोस्तों आपने मयूरी जो देखी होगी, मिनी मेट्रो बोलते हैं, मयूरी जो होती है दोस्तों, उसके अंदर एक ऐसा कंट्रोलर लगा होता है। मेन कंट्रोलर का इसी का ही काम होता है सारा कुछ, मतलब स्पीड कंट्रोल कराना, बैटरी को चार्जिंग के कितनी वोल्टेज जानी चाहिए वो चीज़, और बैटरी से कितनी चार्जिंग करंट लेना चाहिए वो, reverse indicator, forward indicator, reverse speed में और फॉरवर्ड स्पीड में मोटर को कितनी स्पीड देनी है, कितनी ज़्यादा कम करना है, सभी कुछ, सारी वायरिंग मतलब सारा कंट्रोलर इसका यही होता है। और दोस्तों काफ़ी महंगा भी होता है और रिपेयरिंग चार्ज इसका दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा ले भी लेते हैं सब। और दोस्तों रिपेयरिंग ये, ये ख़राब भी सबसे ज़्यादा होता है। तो दोस्तों इसके बारे में आपको थोड़ी डिटेल देना चाहता हूँ रिपेयरिंग करने से पहले, क्योंकि दोस्तों मैं आपको जब तक किसी चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं होगी कि कैसे काम कर रहा है, कैसे कैसे वायरिंग है, कैसे इसके सिस्टम काम कर रहा है, जब तक उसको आप रिपेयर करने में दोस्तों कठिनाई आएगी, मतलब उसको रिपेयर करने में आप दोस्तों हिचकिचाओगे तो दिक्कत होगी। अगर आप, मैं सीधा फर्स्ट टाइम आपको ये कार्ड उठा के दे दूँ कि सर भाई इसे रिपेयर करो, तो आप पहले तो समझोगे ये कैसे कैसे है, मतलब क्या है इसका मैटर। तो ये चीज़ें मैं पहले आपको दोस्तों कंसेप्ट क्लियर कर देना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, मैं दोस्तों बता देना चाहता हूँ, ये जो दोस्तों कंट्रोलर होता है, कंट्रोलर मयूरी में दोस्तों किसी में भी हो, चाहे छोटी मयूरी बड़ी मयूरी, कितनी बड़ी मयूरी क्यों ना हो, मतलब मिनी मेट्रो जो होती हैं, उसमें दोस्तों आपकी चार बैटरी पैरेलल सॉरी सीरीज़ में लगी होती हैं। वो बैटरी हमारी यहाँ पे प्लस और माइनस पे कनेक्ट हो जाती हैं, प्लस और यहाँ माइनस, यानी कि 48 वोल्ट यहाँ पे कनेक्ट हो जाते हैं। और दोस्तों 60 एम्पियर, 70 एम्पियर, 80 एम्पियर, 50 एम्पियर, ये बड़े छोटे के हिसाब से आते हैं, लेकिन वोल्टेज जो होते हैं उसमें दोस्तों सेम ही होते हैं। तो यहाँ पे प्लस वोल्टेज और यहाँ पे माइनस वोल्टेज देने होते हैं, जैसे यहाँ पे देख सकते हो साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे तीन, यहाँ पे देखिए दोस्तों येलो, ब्लू, ग्रीन, हमें इन चीज़ों का खास ध्यान रखना होता है। यहाँ अगर यहाँ पे येलो आ रहा है तो येलो, ब्लू आ रहा है तो ब्लू, ग्रीन आ रहा है तो ग्रीन। ये जो मोटर पे वायर जाएंगे, क्योंकि वो दोस्तों B L D C motor होती है एक तरह से, ठीक है। डी सी मोटर में दोस्तों अगर ये तार आप उल्टे सीधे कर दोगे, या तो आपका कंट्रोलर भी ख़राब हो सकता है या मोटर आपकी उल्टी सीधी गलत काम करेगी, ठीक है। उसके बाद में कुछ दोस्तों यहाँ पे इंडिकेटर आ जाते हैं। इन इंडिकेटर का काम क्या होता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। देखिए सबसे पहले आता है दोस्तों रेड कलर का, थ्रॉटलिस फॉल्ट, मतलब किसी वजह से दोस्तों इस सर्किट में प्रॉब्लम आ जाए या वायरिंग ख़राब हो जाए, उस वजह से दोस्तों प्रॉब्लम बनती है, ठीक है ना। मतलब आपके सिस्टम में जैसे बाहर आउटपुट एरिया में कोई दिक्कत आए उसमें येलो जो लाइट है अगर ये ब्लिंकिंग करती है, रेड रेगुलर जली रहती है, तो कंट्रोलर दोस्तों ये जो फेल हो चुका है, इसने काम करना बिल्कुल बंद कर दिया है, ठीक है। ग्रीन लाइट, ठीक है, मोटर फॉल्ट, यानी कि ये जो तीनों तार हैं या तो ये डिस्कनेक्ट हैं या मोटर का सेंसर ख़राब हो चुका है या मोटर दोस्तों आपकी जाम हो चुकी है, कुछ भी जो दिक्कत है। तो ग्रीन लाइट जो है दोस्तों, ग्रीन लाइट जो अगर ये बल्ब जलता है तो दोस्तों आपका मोटर फॉल्ट है, ठीक है। फिर आ जाता है ब्लू कलर की एलईडी, यहाँ पे देखिए ब्लू कलर का मतलब है आपकी मोटर या तो शॉर्ट हो चुकी है या आप ज़्यादा ओवरलोड चला रहे हो, एकदम से ब्रेक मतलब हैंड ब्रेक लगा करके तब आप उसको चला रहे हैं। तो हैंड ब्रेक पे आप कभी भी ना चलाएं, पहले हैंड ब्रेक चेक कर लें, तब आप दोस्तों धीरे धीरे स्पीड देनी है, ऐसे एकदम से नहीं देनी है, वो भी गलत है। तो यहाँ पे दोस्तों ये होती है ओवरलोड की, ठीक है। उसके बाद ये आ जाते हैं सारे कनेक्शन। कनेक्शन में नेक्स्ट वीडियो बताऊँ क्योंकि बहुत बड़ी हो जाएगी वीडियो, तो अगला मैं अंदर समझा देता हूँ इसका सिस्टम कैसे कैसे है, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले जो प्लस माइनस वोल्टेज है दोस्तों, हमारे यहाँ पे ये जो कोने पे जो कैपेसिटर लगे हुए हैं सारे इन पर आ जाती है अड़तालीस वोल्ट, ठीक है। ये अस्सी वोल्ट के लगे होते हैं, देखिए अस्सी वोल्ट के लगे होते हैं, साठ वोल्ट तक पीछे काम कर जाते हैं। जब आप अपनी बैटरी चार्ज करते हो साठ वोल्ट पे भी काम करते हैं। तो ये जो लिख रहा है यहाँ पे दोस्तों अस्सी वोल्ट, ये यहाँ पे आपने दोस्तों प्लस माइनस जो है बैटरी के आ जाते हैं, प्लस की तरफ इधर एक तरफ, माइनस के एक तरफ। और यहाँ पे दोस्तों इसमें कुछ मॉसफेट लगे हुए हैं, देख सकते हैं, चार यहाँ, चार यहाँ, चार यहाँ, और यहाँ पे भी चार इधर, चार इधर, चार इधर, मतलब टोटल इसमें चौबीस मॉसफेट लगे हुए हैं, देख सकते हो। ये रे एक ग्रुप यहाँ पर है, एक ग्रुप यहाँ पर है। तो ये जो ग्रुप लगे होते हैं इसमें काम क्या होता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। एक दो तीन, ये जो तीनों तार देख रहे हैं यहाँ पे, येलो वाला, ये ग्रीन वाला और दोस्तों ये यहाँ पे ब्लैक ब्लू वाला, ठीक है। ये तीनों ऐसे ही जाते हैं यहाँ पे ए बी सी, देख सकते हो यही यहाँ पे आए हुए हैं। पीले वाला यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ए पॉइंट है, और दोस्तों ब्लू वाला यहाँ पे बी पॉइंट है। यहाँ पे ए बी सी इस तरह से है, मतलब यहाँ पे तीन जोन है, तीन चैनल है। यहाँ पे ये चैनल है, एक ये चैनल है, एक ये चैनल है। ये काम क्या करते हैं, यहाँ पर एक माइक्रो कंट्रोलर आईसी लगी होती है, जैसे मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये जो आईसी लगी हुई है ये आईसी, ठीक है। ये काम क्या करती है भाई, हमारे इनसे हमारा सिग्नल दिया जाता है, यहाँ से प्लस माइनस वोल्टेज लेकर के ये जो मॉसफेट है एन चैनल के मॉसफेट है, सारे के सारे एन चैनल के मॉसफेट लगाए गए हैं, इधर उधर इधर उधर, मतलब जैसे भी लगा रहे हैं सारे एन चैनल के मॉसफेट हैं। और दोस्तों इसमें बी एस सी मॉसफेट भी लगा सकते हो। वैसे इसमें जो मॉसफेट का नंबर होता है एक सौ बीस N zero eight T number लगा होता है, ठीक है। इसमें जितने मॉसफेट हैं वो मैंने बता दिया, एन चैनल है। ये काम कैसे करते हैं, इधर का एक चैनल है, एक इधर का एक चैनल, मतलब टोटल तीन चैनल हैं, तीनों ये एक तरह से तीन फेज में काम करते हैं। तीन आउटपुट में तीन फेज का आउटपुट देते हैं, प्लस प्लस वोल्टेज, ठीक है, प्लस प्लस वोल्टेज देते हैं। लेकिन दोस्तों वो हमारे काउंट में नहीं इसलिए नहीं आती, ना तो प्लस ना माइनस, क्योंकि दोस्तों सारे ही एक ही पोलरिटी है। अगर इससे इसको चेक करेंगे, इसको इससे चेक करेंगे तो दोस्तों चेकिंग में ऐसे नहीं आएगा। निगेटिव से जब इन पे चेक करेंगे तब आपको टेस्टिंग आएगी। अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसके बेस पे, इसके बेस पे, इसके बेस पे, जैसे यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे मॉसफेट लगा हुआ है बेस, यहाँ पे दोस्तों वो sorry gate drain source, gate drain source. तो दोस्तों गेट जो है उस पर दोस्तों पल्स आएगी, मतलब ड्राइव आएगी आईसी से, ठीक है। ड्रेन जो है दोस्तों इसके ये दोस्तों प्लस वोल्टेज है, गेट जो है सॉरी ड्रेन जो है प्लस वोल्टेज है, और जो सोर्स है ये सोर्स से आउटपुट हो रही है, गेट ड्रेन सोर्स, सोर्स से इसकी आउटपुट होती है। सोर्स से जब इसकी आउटपुट होएगी वो हो जाएगी हमारे सीधे मोटर पे। ऐसे यहाँ पे ए बी सी तीनों के तीनों में बिल्कुल सेम प्रोसेस होगा। तो दोस्तों ये जो तीनों चैनल हैं, तीनों चैनल पे अलग अलग मॉसफेट लगाए गए हैं, मतलब हैं एक ही टाइप, लेकिन तीन इधर का सेक्शन अलग बटा हुआ है, इधर का सेक्शन अलग, इधर का सेक्शन अलग। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा इसमें जो फॉल्ट आता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये मॉसफेट हमारे फट जाते हैं। हमारा फॉल्ट क्या आता है, मोटर फॉल्ट ही दिखा देता है, जबकि हमारा मोटर बिल्कुल सेफ रहता है। तो किस रीजन से दिखाता है, या तो इस चैनल के या इस चैनल के या इस चैनल के, किसी भी एक चैनल के दोस्तों मॉसफेट हमारे फट जाते हैं। फटते किस वजह से हैं, इसमें एक तरह से हम तीन तार बताए तो दोस्तों बीच वाले को कॉमन ले लिया जाता है, इसको रिवर्स मान लिया जाता है, इसको फॉरवर्ड मान लिया जाता है। अगर सपोज कीजिए आपने आपने जो मान लिया गियर डाला या आपने भाई रिवर्स में करी गाड़ी को पीछे की तरफ करा और एकदम से पूरी जी जान से कर दिया, तो दोस्तों रिवर्स के लिए जो सा भी होगा, या तो सी वाला या दोस्तों ए वाला, इस पे ज़्यादा ओवरलोड पड़ेगा और मॉसफेट यहाँ पे तुरंत फट जाएंगे और दोस्तों वहाँ पे वो लाइन जानी बंद हो जाएगी, तो मोटर का फॉल्ट वो सेंस करने लग जाएगा। तो ये होता है दोस्तों फॉल्ट जो सबसे ज़्यादा आते हैं इसमें, मॉसफेट जल जाते हैं या दोस्तों आपके यहाँ से कोई ना कोई ट्रैक जल जाता है, वो आपका रिपेयर करके इसे ठीक करके दे सकते हो। दोस्तों जो भी आपका सर्विस चार्ज है वो ले सकते हो फॉल्ट के अनुसार, ठीक है। तो दोस्तों और भी रिलेटेड मैं इससे वीडियो बना दूंगा, इसकी वायरिंग कैसे करनी है, कहाँ पे कितनी वोल्टेज आती है, आप मुझे कमेंट करना, मैं वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा आपके लिए। मैंने आपको इतना समझा दिया, ये आज के लिए काफ़ी है। आज के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन सुबह अच्छे रहें, खुश रहें।